नमस्कार, Kahanisangrah में हमारे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, साल में बारह महीने होते हैं, ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन क्या आप इस बात को जानते हैं कि इन बारह महीनों में से हमारे शास्त्रों में चार महीने ऐसे हैं जो इनका अधिक महत्व होता है। ये महीने हैं वैशाख, अगहन, कार्तिक और माघ। वैशाख मास साल का पहला ऐसा मास है जो bagwanvishnu को अत्यधिक प्रिय है। इस माह का स्नान और इसका महात्म सुनकर हम वैकुंठ धाम प्राप्त कर सकते हैं। चैत शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा से वैशाख स्नान प्रारंभ हो जाता है और यह स्नान पूरे वैशाख मास तक चलता है। स्कंद पुराण के अनुसार वैशाख मास को सभी महीनों में उत्तम बताया गया है। पुराणों में बताया गया है कि जो भी भक्त वैशाख मास में सूर्य उदय से पहले स्नान करता है तथा इसका महत्तम सुनता है, वह bagwanvishnu की कृपा का पात्र बनता है। उसके घर में आर्थिक संपन्नता आती है। स्कंद पुराण में यह भी बताया गया है कि महीरथ नाम के राजा ने केवल वैशाख स्नान से ही वैकुंठ धाम प्राप्त किया था। इसमें व्रती को प्रातः सूर्य उदय से पूर्व किसी तीर्थ स्थान, सरोवर, नदी, कुआं अथवा घर पर ही स्नान करना चाहिए। स्नान करने के बाद सूर्य उदय के समय अर्घ देना चाहिए। वैशाख के महात्म की कथा सुनते वक्त ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। व्रती को दिन में एक बार ही भोजन करना चाहिए। इस महीने में जल दान का विशेष महत्व है। इस माह में जगह-जगह प्याऊ लगाना और पंखा दान करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। साथ ही इस मास में खरबूज, तरबूज, संतरा व नमी अन्न दान करने के विशेष फल की प्राप्ति होती है। इस माह में जो व्यक्ति चप्पल जूते दान करते हैं उन पर bagwanvishnu की अति कृपा रहती है। स्कंद पुराण के अनुसार इस माह में तेल लगाना, दिन में सोना, कांसे के बर्तन में भोजन करना तथा रात्रि में भोजन करना वर्जित बताया गया है। वैशाख मास में देवता मधुसूदन अर्थात bagwanvishnu हैं। आइए वैशाख माह के महात्म की कथा सुनते हैं।
एक बार राजाओं और ऋषियों की सभा में महर्षि नारद ने बताया कि वैशाख माह सभी महीनों में श्रेष्ठ है, यह सर्वाधिक पुण्यदायी है। सूत जी कहते हैं कि महात्मा naradg के वचन सुनकर महर्षि अम्बरीश ने विस्मित होकर कहा, आपने मार्गशीर्ष, अगहन आदि पवित्र महीनों को छोड़कर वैशाख माह की ही इतनी प्रशंसा क्यों की है? यदि माधव मास सबसे श्रेष्ठ है और भगवान लक्ष्मीपति को अधिक प्रिय है तो इस समय स्नान करने की क्या विधि है? वैशाख माह में किस वस्तु का दान और कौन सी तपस्या तथा किस देवता का पूजन करना चाहिए? हे ऋषिवर, उस समय किए जाने वाले पुण्य कर्म आप मुझे उपदेश दीजिए। सदगुरु के मुख से उपदेश की प्राप्ति दुर्लभ होती है। उत्तम देश में और काल का मिलना भी अत्यधिक कठिन होता है। राज प्राप्ति आदि दूसरे कोई भी भाव हमें शीतलता प्रदान नहीं करते जितना कि आपका यह समागम। अम्बरीश की बात को सुनकर naradg बोले, राजन सुनो, मैं संसार के हित के लिए तुमसे माधव मास की विधि का वर्णन करता हूँ, जैसा कि पूर्व काल में ब्रह्मा जी ने बताया था। पहले तो जीव का भारतवर्ष में जन्म लेना ही दुर्लभ है और इससे दुर्लभ है मनुष्य योनि में जन्म लेना। मनुष्य होने पर भी अपने धर्म पालन में रुचि हो तो यह और भी अधिक दुर्लभ होता है। भगवान वासुदेव ने भक्ति और उसके होने पर भी माधव मास में स्नान आदि का सुयोग मिलना अत्यंत दुर्लभ है। माधव मास में लक्ष्मीपति को अधिक प्रिय है। वैशाख मास को पाकर जो विधि पूर्वक स्नान, दान तथा जप आदि का अनुष्ठान करते हैं, वे मनुष्य धन्य हैं। उन मनुष्यों के दर्शन मात्र से पापियों के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और वे भक्ति भाव से प्रेरित होकर धर्माचरण के अभिलाषी बन जाते हैं। वैशाख मास में जो एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक अंतिम पांच दिन हैं, वे समूचे महीने के समान महत्व रखते हैं। यदि कोई गृहस्थ पूरे माह स्नान नहीं कर पाता तो अंतिम पांच दिन स्नान करके पूरे वैशाख महीने नहाने का पुण्य प्राप्त कर सकता है। हे राजन, जिन लोगों ने वैशाख मास में भली भांति मधु दैत्य को मारने वाले bagwanvishnu का पूजन कर लिया, उन्होंने अपने जन्म का फल पा लिया। भला कौन सी ऐसी दुर्लभ वस्तु है जो vaishakhmass स्नान भगवान मधुसूदन के पूजन से प्राप्त नहीं हो सकती, अर्थात कुछ भी दुर्लभ नहीं है। जिन्होंने दान, होम, जप, तीर्थ में प्राण त्याग तथा संपूर्ण पापों का नाश करने वाले भगवान श्री नारायण जी का ध्यान नहीं किया, उस मनुष्य का जन्म इस संसार में व्यर्थ है। हे राजन, उत्तम कुल में जन्म, अच्छी मृत्यु, श्रेष्ठ भोग, सुख, सदा दान करने में ही अधिक प्रसन्नता, उदारता तथा उत्तम धैर्य, ये सब भगवान की कृपा से ही प्राप्त होते हैं। जो व्यक्ति कार्तिक मास में तथा माधव को प्रिय लगने वाले वैशाख मास में स्नान करके मधुहंता लक्ष्मीपति की विशेष भक्ति के साथ पूजा करता है और श्रद्धा अनुसार दान देता है, वह मनुष्य इस लोक का सुख भोग कर अंत में श्री हरि विष्णु के परम पद को प्राप्त होता है। हे राजन, जैसे सूर्य उदय होने पर अंधकार समाप्त हो जाता है, वैसे ही वैशाख मास में प्रातः स्नान करने से अनेक जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। यह बात मुझे ब्रह्मा जी ने बताई थी। bagwanvishnu ने स्वयं माधव मास की महिमा का प्रचार किया है। अतः इस महीने के आने पर मनुष्य को पवित्र करने वाले पुण्य जल से भरपूर गंगा तीर्थ, नर्मदा तीर्थ, यमुना तीर्थ अथवा सरस्वती तीर्थ में सूर्य उदय से पहले स्नान करके भगवान मुकुंद की पूजा करनी चाहिए। तपस्या का फल भोगने के पश्चात अच्छे स्वर्ग की प्राप्ति होती है। भगवान श्री नारायण अनामय रोग व्याध से रहित हैं। उन गोविंद की आराधना करके तुम भगवान के पद को प्राप्त कर लोगे। हे राजन, भगवान पापों का नाश करने वाले हैं। उन्हें नमस्कार करके पूर्णिमा से इस व्रत का आरंभ करना चाहिए। वैशाख माह की पूर्णिमा को मधु एवं तिल का दान करें। श्रेष्ठ ब्राह्मणों को भक्तिपूर्वक भोजन कराएं और उन्हें दक्षिणा सहित धेनु दान दें। वैशाख माह के व्रत करने में कोई त्रुटि रह गई हो तो उसकी पूर्णता के लिए ब्राह्मणों से प्रार्थना करें। हे राजन, पूर्व काल में ब्रह्मा जी के मुख से जो कुछ सुना था वह सब वैशाख मास का महत्तम मैंने तुम्हें सुना दिया। तो दर्शकों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।